हेलो मेरे फूडी लवर फ्रेंड्स, आज लेके आई हूँ मैं रिपब्लिक डे स्पेशल रेसिपी। आओ देखते हैं कौन सी है और ये कैसे बनेगी। तो happy Republic Day to all, enjoy.
Hello everyone, welcome to Geeta Singh recipes. Geeta Singh recipe लेके आई यार डोसा बनाने का एकदम सिंपल तरीका। तो फ्रेंड्स, ये डोसा बैटर है जो मैंने बना के तैयार कर लिया है। अब इससे हम बनाएंगे डोसा, आओ देखते हैं कैसे।
तो दोस्तों, ये मैंने लिया है एक तवा जो है डोसा तवा, इसमें हम डालेंगे ये डोसा बैटर। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि डोसा बनता है उड़द की दाल और चावल से। उसे रात भर भिगो के और फिर पीस के उसे तैयार किया जाता है, जो मैं ऑलरेडी तैयार करके रख लिया है। तो ये हम बना रहे हैं आज मसाला डोसा। तो ये मैंने बैटर को अच्छी तरह से पूरे तवे पे फैला दिया है। आप जितना पतला इसे फैलाएंगे उतना ही क्रिस्पी और अच्छा बनेगा। तो ये देखो, मैंने पूरी तरह से तवे को कवर कर दिया है डोसा बैटर डाल के। तो इसे अब हम मीडियम लो फ्लेम पर ऐसे ही छोड़ देंगे जब तक कि हमारा जो डोसा बन रहा है वो साइड से कॉर्नर ना छोड़ने लगे और अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। तो ये देखो, साइड से कॉर्नर्स तो छोड़ना इसने स्टार्ट कर दिया है, लेकिन अभी भी ये क्रिस्पी नहीं हुआ है। तो इस थोड़ी देर और हम ऐसे ही तवे पे छोड़ देंगे कि जिससे ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और किसी नाइफ़ से या पलटे से लेके इसके कॉर्नर्स को साइड से हटाने की कोशिश करेंगे। वैसे अपने आप ही देखो एकदम अलग होने लगा है, लेकिन इसे पलटने के लिए कुछ तो चाहिए ही ना। तो इसलिए मैं इसे इस पलटे से इस तरह से पलट रही हूँ कि इस तरफ करते हुए और इस तरह से हम इसे पलट देंगे। तो देखो हमारा डोसा बिल्कुल बनके तैयार हो गया है, ओनली वन मिनट में एक तरफ से सिक चुका है। और ये देखो कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। आप इसे इस तरह से हाथ से थोड़ा सा और क्रिस्पी कर लें। और इसमें आपने जिस चीज़ की भी स्टफिंग डालनी हो, पनीर की, आलू की, गोभी की, गाजर की, मिक्स वेज की, अपनी मर्ज़ी से कोई भी स्टफिंग कर सकते हैं। जैसा मैंने कहा कि आज मैं बना रही हूँ स्टफ़ डोसा। तो ये मैंने इसे एक बार फिर से और पलट दिया और अब इसमें हम डालेंगे आलू की स्टफिंग, जो मैंने मैश आलू की स्टफिंग बना के रखी है। तो इसे इस तरह से चम्मच से लेंगे और अच्छे से सेंटर में फैला देंगे। आप चाहें तो इसमें चीज़, बटर, जो भी आपको पसंद हो वो वाली स्टफिंग डाल सकते हैं। और आज हम बना रहे हैं आलू की नॉर्मल डोसा स्टफिंग। तो इस तरह से बना के अब इस तरफ से हम इसे करेंगे कवर और दूसरी तरफ से भी हम पकड़ेंगे और इसी तरह से कर देंगे कवर। तो ये देखो हमारा डोसा कितने अच्छे से बन के तैयार हुआ है। और अब इसे लेंगे पलटे से और रखेंगे अपनी प्लेट पे। आप लोगों को जिसके साथ इसे सर्व करना है, सांभर के साथ, चटनी के साथ, डिप के साथ इंजॉय कर सकते। और मैं आज सर्व कर रही हूँ अपने इस डोसे को तीन तरह की चटनी के साथ, क्योंकि रिपब्लिक डे आ रहा है तो मैंने ये तीन तरह की चटनी तैयार की है, जो एक हरे धनिए की, एक है नारियल की और एक टमाटर की। क्योंकि रिपब्लिक डे पे तीन कलर के साथ मेरी चटनी तो हो गई है तैयार और मैं सर ने सर्व किया है डोसा। अगर आपको मेरे तीन कलर की चटनी के साथ डोसे की रेसिपी पसंद आई हो तो Geeta Singh Recipes चैनल को एंजॉय करें और बने रहे हमेशा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.